Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं engine downsizing के बारे में। अब engine downsizing जो है एक बहुत कॉमन टर्म हो गया है ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के अंदर। कोई भी नई गाड़ी लॉन्च होती है उसके अंदर जो है आप उसके आर्टिकल्स को पढ़िए या फिर उसके प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखिए तो वहाँ पे आपको engine downsizing का जो टर्म है वो ज़रूर सुनने को मिलेगा। अब engine downsizing क्या होता है, किस तरीके से वो कंपनी के लिए बेनिफिशियल है, क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं कंपनी को उसके अंदर ओवरकम करने के लिए और किस तरीके से downsizing को अचीव किया जाता है, वो जो है आज इस, इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि downsizing क्या है। अब downsizing जो है एक बेसिकली ऐसा टेक्नोलॉजी है या फिर आप बात करिए एक ऐसा वे है जिसके अंदर आप एक बड़े engine के जो पावर फिगर्स होते हैं उसको जो है आप एक छोटे engine से निकाल पाते हैं। अब इसको निकालते किस तरीके से हैं और किस तरीके से इसको हमने बेसिकली एक्सट्रैक्ट करते हैं हमारे engine के अंदर से, छोटे engine के अंदर से, वो हमारा जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए जो है आपके पास दो टर्म रहते हैं जिसको हम बोलते हैं volumetric efficiency और एक होता है हमारा Compression ratio. अब अगर बात करी जाए हमारे volumetric efficiency और Compression ratio के बारे में, तो अभी जो अपनी स्क्रीन पे डायग्राम देख रहे हैं ये हमारा Compression ratio का है। अब Compression ratio के अंदर जो है बेसिकली आपको दो चीज़ रहती है, एक हमारा, इसको मैं बता देता हूँ टीडीसी होता है और ये जो है हमारा बॉटम डेड सेंटर होता है। तो ये दोनों जो है बेसिकली हमारा बहुत मेजर रोल प्ले करता है। और सीआर का अगर मैं लेमन टर्म्स में समझाने की कोशिश करूं तो यहाँ पे जो है आपको अगर मैक्सिमम वॉल्यूम जो है, यहाँ पे आपको जो ये वाली फिगर है ये जो है आपकी मैक्सिमम वॉल्यूम की है और ये जो आप दूसरी इमेज देख रहे हैं ये बेसिकली जो है आपके एक मिनिमम वॉल्यूम की है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आपका ये पिस्टन है ये, ये जो है आपका टीडीसी पे जा चुका है, तो यहाँ पे जितना वॉल्यूम इसके ऊपर रह गया ये जो है मिनिमम वॉल्यूम है और यहाँ पे जितना वॉल्यूम इसने जब आपका पिस्टन जो है बीडीसी पे था तो उसको जो है मैक्सिमम वॉल्यूम बोलते हैं। तो जितना ज़्यादा आपका Compression ratio रहेगा, तो जितना ज़्यादा आपका Compression ratio रहेगा उतना ही ज़्यादा आपको जो है एफिशिएंसी देखने को मिलेगी अपनी गाड़ी के अंदर से, या फिर उतना ही ज़्यादा जो है पावर फिगर्स देखने को मिलेंगे, उतनी ज़्यादा आपको पावर और टॉर्क देखने को मिलेगी। उसी के साथ साथ एक और टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं volumetric efficiency. अब volumetric efficiency भी जो है आपकी व्हीकल के अंदर बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करती है और इसका जो कारण होता है वो ये होता है कि आपकी व्हीकल के अंदर आप जो है एक एयर या फिर एक कंटेनर को जो है बहुत ज़्यादा फिल कर पाते हैं, उसको जो है हम बेसिकली volumetric efficiency बोलते हैं कि कितना amount of volume air and fuel का जो है अपनी व्हीकल के अंदर या व्हीकल के सिलेंडर में पिस्टन के ऊपर भर पाते हैं। तो अगर बात करी जाए अगर कम रहेगा volumetric efficiency तो आपकी व्हीकल के अंदर पावर कम होंगी। इसी वजह से जो पुराने इंजन्स होते थे, जो नेचुरली एस्पिरेटेड पुराने इंजन्स होते थे, वहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगा कि जितना ज़्यादा आपको पावर फिगर्स देखने को मिलते थे उतना हैवी engine रहता था और उतना ही ज़्यादा लीटर का या फिर सीसी का जो है वो engine रहता था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो है बेसिकली नेचुरली एस्पिरेटेड engines में हम एयर इंड्यूस करते हैं किससे, हमारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। तो वो जो है बेसिकली क्या करता है कि हमें ज़्यादा एफिशिएंसी नहीं मिल पाती वॉल्यूमेट्रिक की, तो इस वजह से जो है हम ज़्यादा बड़ा engine इस्तेमाल करते थे ताकि जितना ज़्यादा हम कंप्रेस करें, जितना ज़्यादा हम वॉल्यूम को कंप्रेस करेंगे उतना ही ज़्यादा जो है बेसिकली हमें पावर्स मिलेंगी। तो इस चीज़ को हटाने के लिए और डाउनसाइज engine को मार्केट में लाने के लिए एक डिवाइस को Introduce किया गया मार्केट के अंदर जिसको हम बोलते हैं Turbo charger. अब Turbo charger क्या करता है कि आपके engine के अंदर किस तरीके से पूरे का पूरा सिस्टम काम कर रहा है, वहाँ पे जो है एक एयर को जो है एक्स्ट्रा इंड्यूस किया जाता है। इसको हम फोर्स इंडक्शन भी बोलते हैं। फोर्स इंडक्शन के अंदर क्या है कि जहाँ पे आपके engine के अंदर, सेम engine के अंदर सिर्फ 50% भर पा रहे थे हम एटमॉस्फेयर की वजह से, वहाँ पे जो है हम उसको 80% भर पाते हैं Turbo charger की वजह से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है आप कितना ज़्यादा volumetric efficiency को इंक्रीज कर रहे हैं सिर्फ एक Turbo charger को लगा के। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए जो है डाउनसाइज engine के ऊपर ज़्यादा काम करा गया, engine को धीरे धीरे छोटा करा गया और पावर फिगर्स जो है वहाँ पे आपको इंप्रूव होते हुए दिखे। अब अगर बात करी जाए इसके बेनिफिट्स के बारे में, सबसे पहला बेनिफिट है कि ओवरऑल कॉस्ट जो होता है engine को बनाने का वो कम मिलता है। दूसरा, आपकी व्हीकल के अंदर से जो इमिशंस निकलते हैं वो कम होता है, आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाती है क्योंकि आप एक छोटे engine से आपका engine जो है वो लाइट वेट है, तो वहाँ पे आपका वेट जो होता है व्हीकल के ऊपर ओवरऑल जो है वो कम हो गया, तो उतना ही ज़्यादा जो वेट आप कम करते चले जा रहे हैं उतना ज़्यादा एफिशिएंसी आपको देखने को मिलती है। उसी के बाद जो है आपको इतने सारे चेंजेस और इतने सारे चीज़ों के बाद जो है बेसिकली आपका जो फ्रिक्शन होता है engine के अंदर उसको भी जो है यहाँ पे कम किया जाता है। क्यों? क्योंकि जब आपका पिस्टन का ट्रैवल है बीडीसी से टीडीसी उसको जो हमने रिड्यूस कर दिया तो उतना ही ज़्यादा जो फ्रिक्शन है जो उसके बीच में सिलेंडर वॉल्स के बीच में और पिस्टन के रिंग्स के बीच में वहाँ पे जो है वो रिडक्शन हो जाता है। इस वजह से आपको फ्रिक्शन भी जो है कम देखने को मिलता है engine के अंदर। सबसे मेजर डिसएडवांटेज जो कंपनीज को टैकल करना पड़ता है डाउनसाइज engine के लिए वो ये है कि वहाँ पे नॉक्स के क्रिएट होने के चांसेस जो हैं सबसे ज़्यादा रहते हैं। जब भी आपकी व्हीकल के अंदर नॉक क्रिएट होता है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जो नॉक से रिलेटेड होती है, क्योंकि वो बहुत डिसएडवांटेजेस रहता है और आपके engine के ऊपर जो है एक एडवर्स इफेक्ट डालता है, तो नॉक को कम करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस वजह से आप जो देखेंगे जितने डाउनसाइज engine होते हैं वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ज़्यादा रफ अगर आप व्हीकल चलाते हैं तो आपके नॉक के चांसेस बढ़ जाते हैं, और आप ज़्यादा हैवी व्हीकल के या फिर हैवी लोड को लेके चलते हैं डाउनसाइज engine के अंदर तो वहाँ पे भी जो है आपको नॉक के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पे जो है इंप्रूवमेंट का काम किया जा रहा है और यहाँ पे जो है बहुत सारे तरीक़ों से इसको टैकल किया जा रहा है। उसके बारे में जो है हम आने वाले कुछ वीडियोस में बात करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, Subscribe करें हमारे चैनल को, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और टेक्निकल वीडियोज़ देखने को मिलती रहेंगी।